ताके इस बार इतिहास लिखेगा जिनका ठीकट काटे वही निर्दली अजीत चलागेगा। स्टीफा दे दिये भाजपा से। मैं भाजपा इस निर्दली चुरा लड़ रहा हूं। परिवर्तन करेंगे और इतिहास लिखेंगे ना सिर्फ धार्खन जाने के बल्कि दिल्दी तक जानेगा। प्रत्याशी कमलेश राम नामांगन करके दिसी ऑफिस से बाहर निकले हैं। और यह देखिए कि भैरी संख्या में समर्था कि इनके साथ हैं। कमलेश जी नामांगन कर लिए कितना कॉन्फिडेंट है कि इस पार काके सीट आपको मिलने वाला है जन्ता पर भरोसा दिखाने वाली है। काके इस पार इतिहास लिखेगा। जिनका ठीकट काते वही निर्दली अजित्त चलाएगा। कि इतने संख्या में समर्थक आए हैं इस रैली में कितना उत्सा बढ़ा रहा है। कि जन्ता लड़ रही है जब जन्ता चुना लड़ती है जन्ता चुना लड़ रही है। अब आज नामांकन हो गया अब आप फील्ड में जाएंगे। जन्ता के बीच रहेंगे जन्ता का खाना खाएंगे और जन्ता का सिर्वाद लेंगे। कांके की जन्ता इस बार चुना लड़ रही है। क्योंकि कांके कहा जाता है कि कोई किसी को बेज़ दो चुना जिद जाएगा। लेकिन कांके के लोग आप समझ गए हैं अब जार्कन का भी चुबूः साल हो घर्कना हो जाम फिस च्कार बे Iowa तो कांके के कांके के लोग इस बार परिवर्टन करेंगे और इतिहास निकलेंगे ने दिली तक्तार झार इस्तिफा दे दिए भाजपा से मैं भाजपा इस्तिफा नहीं दिया हूं मैं निर्दले चुरा लड़ रहा हूं भाजपा भी जो करना करेगा कर लिए किस परिकेस से देख रहे हैं कांके की जनता का प्यार में प्यार मिल रहा है जिस समय से पिछले 6-7 दिनों तक मैं परिशान रहा मेरे साथ जो घटनाए घटी यह बात कांके की जनता के जनजन में गया है हर जगा हुआ चीज़ पहुंच गया है कि अपने बेटा के साथ अन्याय हुआ था अन्याय हुआ है और इसका जवाब कांके की देगा और हम सब जानते हैं समझते हैं कि कांके का रादानी से सटा हुआ विधान सबाह है और इस बार कांके की जनता मेरे जैसे नौजवान बेटा जो उनके साथ लगातार बारह वर्सों से उसके सूख और दुख में खड़ा रहा हूं और मेरे इतिहास यही है कि मैं हर च किया पूंचा है अभी समय नीकल चुका है तुम्य पारा चुका मैं मैं नमाने उच्त चुना लड़ने जारे हैं चुना लड़ने मनेंगे अँड़ोगाफाब दोसा दोगाफाब!